नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
बॉलीवुड एक्टर जॉन अब्राहम इक्यावन साल के हो गए हैं। जॉन के लिए 2023 काफ़ी अच्छा रहा। फिल्म पठान में जिम के निगेटिव रोल में उन्हें काफ़ी पसंद किया गया। फिल्म ने तकरीबन 1050 करोड़ का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था। इस फिल्म ने जॉन को बॉलीवुड के सबसे बड़े एक्शन स्टार्स में से एक बना दिया। वैसे जॉन ने फिल्म इंडस्ट्री में सफलता के लिए लंबा संघर्ष किया है। वो एक आउटसाइडर थे। शुरुआत मॉडलिंग से की और फिर एक्टिंग की तरफ कदम बढ़ाया, लेकिन इसमें उन्हें लंबे समय तक क्रिटिसिज्म झेलना पड़ा। लोगों ने कहा तुमसे एक्टिंग नहीं होगी। इसके बाद भी जॉन ने हार नहीं मानी और बॉलीवुड में एक्शन स्टार और सफल प्रोड्यूसर के तौर पर अपनी जगह बना ली। 20 साल के फिल्मी करियर में जॉन ने 4 फिल्मफेयर अवार्ड अपने नाम किए। उनकी प्रोड्यूस की गई फिल्म विक्की डोनर ने एक नेशनल अवार्ड भी जीता। जॉन business से भी कमाई करते हैं। खुद फिट रहने वाले जॉन जिम चेन चलाते हैं। जे ए फिटनेस नाम से जॉन के दो जिम हैं। एक जिम मुंबई के वर्ली में तो वहीं दूसरा पुणे में है। इसके अलावा जॉन का दिल्ली में फैट अब्राहम बर्गर नाम से एक रेस्तरां भी है। जॉन की नेटवर्थ 270 करोड़ रुपए है। वो अब तक करीब 45 फिल्मों में बतौर एक्टर और 7 फिल्मों में बतौर प्रोड्यूसर काम कर चुके हैं। उनकी अगली फिल्म हाउसफुल 5 है।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।